Hello friend, welcome to another video. तो फ्रेंड, आज की वीडियो में एनालिसिस करेंगे deepak nitrite के स्टॉक को। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम करते हैं कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस, फिर करेंगे कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड, अगर मैं फंडामेंटल में कंपनी का मार्केट कैप देखने जाऊं तो कंपनी का मार्केट कैप निकल के आ रहा है 40,220 करोड़ का। अगर मैं कंपनी का पी रेशियो देखने जाऊं तो कंपनी का पी रेशियो निकल के आ रहा है 46.58 का। तो फ्रेंड, अगर मैं कंपनी के पी को इंडस्ट्री पी के साथ कंपेयर करूं तो ये निकल के आ रहा है 53.06 का। तो मीन्स कंपनी का पी और इंडस्ट्री पी अप्रॉक्स एक ही वैल्यू के आसपास ट्रेड कर रहे हैं। अगर मैं कंपनी के ऊपर कर्ज की बात करूं तो कंपनी के ऊपर ना के बराबर कर्ज है। तो फ्रेंड, अगर मैं अर्निंग पर शेयर देखूं कंपनी का तो ये निकल के आ रहा है 63.31 का। अगर मैं रिटर्न ऑन इक्विटी देखने जाऊं कंपनी का तो ये निकल के आ रहा है 16.91 का। तो फ्रेंड, अगर मैं कंपनी की बुक वैल्यू देखने जाऊं तो ये निकल के आ रही है 351.68 की। तो फ्रेंड, अब मैं देखूंगा कंपनी का फाइनेंशियल। फाइनेंशियल में सबसे पहले चेक करते हैं कंपनी का रिवेन्यू। अगर मैं कंपनी का रिवेन्यू चेक करने जाऊं तो हम मुझे हर क्वार्टर में यहाँ पे ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड, अगर मैं कंपनी का प्रॉफिट देखने जाऊं तो मुझे यहाँ पे ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है, लेकिन प्रॉफिट में अप एंड डाउन देखने के लिए मिल रहा है। तो फ्रेंड, अब मैं करूँगा कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक। तो फ्रेंड, आपके सामने मैंने शेयर होल्डिंग पैटर्न लगा दिया है। तो सबसे पहले हम देखेंगे प्रमोटर की क्वांटिटी लास्ट के 5 क्वार्टर में। तो फ्रेंड, अगर मैं देखने जाऊं तो लास्ट के 4 क्वार्टर में प्रमोटर की क्वांटिटी सेम बनी थी, लेकिन इस क्वार्टर में प्रमोटर ने थोड़ा क्वांटिटी अपनी बढ़ा ली है। अगर मैं एफआई की क्वांटिटी की बात करूं तो फ्रेंड, पहले के जून के क्वार्टर में एफआई ने थोड़ा स्टे बेचा था, लेकिन धीरे धीरे करके अब एफआई भी अपनी पोजीशन इस शेयर में बढ़ा रहे हैं। तो फ्रेंड, अगर मैं डीआई की बात करूँ तो डीआई ने भी धीरे धीरे करके इस शेयर में अपनी क्वांटिटी बढ़ा दी है। तो फ्रेंड, अगर मैं पब्लिक की बात करूं तो पब्लिक ने धीरे धीरे करके इस शेयर में अपनी क्वांटिटी को रिड्यूस कर दिया है। तो फ्रेंड, ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है, जो भी शेयर पब्लिक ने बेचे हैं वो डीआई और एफआई ने मिलकर बाई कर लिए हैं। अब हम करेंगे कंपनी का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड, आपके सामने मैंने deepak nitrite का वीकली चार्ट लगा दिया है। अगर मैं करंट प्राइस की बात करूं तो शेयर की प्राइस चल रही है 2850 के पास में। तो फ्रेंड, अगर सबसे पहले मैं शेयर का ऑल टाइम हाई देखूं तो शेयर का ऑल टाइम हाई निकल के आ रहा है 3017 के पास में। तो फ्रेंड, शेयर में लगातार गिरावट के बाद अच्छा खासा शेयर ने ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट किया, लेकिन ब्रेकआउट करने के बाद शेयर यहाँ पे सस्टेन नहीं हो पाया और सस्टेन ना होने के कारण यहाँ पे शेयर में गिरावट देखने के लिए मिल रही है। अगर मैं शेयर के फर्स्ट सपोर्ट की बात करूं तो शेयर का जो फर्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 2671 के आसपास। तो फ्रेंड, अगर शेयर ने यहाँ पे सपोर्ट लिया तो अच्छी बात है। अगर मुझे लगता है कि अगर यहाँ पे शेयर ने सपोर्ट नहीं लिया तो उसके बाद शेयर में और भी गिरावट देखने के लिए मिल जाएगी। अगर मैं शेयर के सेकंड सपोर्ट की बात करूँ तो शेयर का सेकंड सपोर्ट निकल के आ रहा है 2530 के आसपास। तो फ्रेंड, अगर शेयर ने इस वाले बॉक्स में सपोर्ट ले लिया तो मुझे लगता है कि शेयर यहाँ से कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन करेगा और उसके बाद शेयर में और भी ज़्यादा तेज़ी देखने के लिए मिल सकती है। तो फ्रेंड अगर आपको शेयर इस जोन में मिल जाता है तो शेयर को यहाँ पे एक्युमुलेट कीजिए। तो मुझे लगता है कि शेयर में यहाँ से काफ़ी अच्छा और भी रनअप देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर मैं आपको बताऊँ, शेयर अपने ऑल टाइम हाई पर जाता है और उसके बाद शेयर में जितना इस कप एंड हैंडल की लेंथ है उसी के हिसाब से आपको टारगेट देखने के लिए मिल जाएगा। तो फ्रेंड अगर शेयर अपने ऑल टाइम हाई से अप्रॉक्स मुझे लगता है कि शेयर यहाँ से 1200 पॉइंट की रैली दे सकता है। तो फ्रेंड अगर यदि शेयर कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन करता है, आपने हैंडल के बेस पे अपनी पोजीशन बना रखी है, तो आपको शेयर में काफ़ी अच्छा रनअप देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन होती है तो जितना इस कप का लेंथ होगा उतना ही आपको ऊपर यहाँ से ब्रेकआउट के बाद टारगेट देखने के लिए मिल जाएगा। तो फ्रेंड अगर आप शेयर को इस सपोर्ट जोन में बाय करते हो तो आपको काफ़ी अच्छा रनअप यहाँ से देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड अगर आप शेयर को इस वाले सपोर्ट जोन पे बाय करते हो तो बाय करने के बाद आपको यहाँ से शेयर में अगर शेयर अपने ऑल टाइम हाई तक भी जाता है तो आपको इस शेयर में 25% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल जाएगा। तो फ्रेंड अगर मैं इस कप की लेंथ निकाली तो मुझे यहाँ से 1100 पॉइंट का और भी रैली देखने के लिए मिलती है। अगर मैं यहाँ से 1100 पॉइंट ऊपर लेता हूँ तो शेयर अप्रॉक्स बयालीस सौ के आसपास पहुँच जाएगा। फ्रेंड अगर शेयर अपने ऑल टाइम हाई यानी कप की लेंथ के आसपास पहुँचता है तो शेयर का टारगेट मुझे देखने के लिए मिल रहा है अप्रॉक्स बयालीस सौ के आसपास। तो आपको इस शेयर में 66% के आसपास प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड मैंने शेयर के लिए आरएसआई इंडिकेटर लगा रखा है। अगर मैं करंट टाइम पे आरएसआई की बात करूँ तो शेयर के आरएसआई अप्रोक्स 60 के आसपास चल रही है। तो फ्रेंड अगर शेयर अपने सपोर्ट के आसपास आता है नियर बाई 2550 के आसपास, तो इस शेयर के आरएसआई अप्रोक्स 40 के आसपास आ जाएगी। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं कि जब भी शेयर की आरएसआई 40 और 35 के आसपास आई है तो शेयर में वहाँ से बाउंस बैक आ चुका है। तो फ्रेंड मैं आपसे यही कहूँगा, अगर आपको शेयर इस जोन में मिल जाता है तो यहाँ पे इसे एक्युमुलेट कीजिए और एक्युमुलेट करने के बाद शेयर यहाँ से कप एंड हैंडल की फॉर्मेशन करेगा और आपको इस शेयर में अप्रॉक्स 66% का प्रॉफिट देखने के लिए मिल सकता है। तो फ्रेंड मैंने आपके सामने deepak nitrite का डेली का चार्ट लगा दिया है। अगर मैं डेली चार्ट पे भी देखने जाऊँ तो शेयर का सपोर्ट निकल के आ रहा है। फर्स्ट सपोर्ट की बात करूँ तो ये निकल के आ रहा है 2670 के पास में। तो फ्रेंड मैंने आपको वीकली चार्ट पे भी बता दिया कि शेयर के लिए फर्स्ट सपोर्ट होगा। अगर मैं सेकंड सपोर्ट की बात करूं तो ये निकल के आ रहा है 2530 के आसपास में। तो फ्रेंड अगर मैं यहाँ पे देखने जाऊँ तो आपको देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पे 100 डेज़ का मूविंग एवरेज भी आ रहा है जो शेयर के लिए सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। अगर मैं साथ में 200 डेज़ का मूविंग एवरेज देखूं तो ये निकल के आ रहा है 2400 के आसपास।
तो फ्रेंड अगर मैं आपसे यही कहूँगा कि शेयर में यहाँ से गिरावट होने दीजिए, अगर आपको शेयर इस जोन में मिल जाता है तो यहाँ पे अपनी क्वांटिटी का आप अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। तो फ्रेंड अगर मैं डेली चार्ट पे शेयर की आरएसआई देखने जाऊँ तो करंट टाइम पे शेयर की आरएसआई डेली चार्ट पे 44 के आसपास देखने के लिए मिल रही है। तो फ्रेंड आप देखोगे कि जब भी शेयर की आरएसआई डेली चार्ट पे 30 के आसपास आती है तो उसके बाद शेयर में रिवर्सल देखने के लिए मिल जाता है। तो फ्रेंड अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है कि जब भी शेयर की आरएसआई डेली चार्ट पे 30 के आसपास आती है तो उसके बाद शेयर में रिवर्सल देखने के लिए मिल जाता है। तो फ्रेंड अगर शेयर में यहाँ से गिरावट होती है तो शेयर आपको यहाँ पे मिलेगा और उस टाइम पे शेयर की आरएसआई नीचे आ जाएगी, तो उसके बाद शेयर में यहाँ से रिवर्सल देखने के लिए मिल जाता है। तो फ्रेंड करंट टाइम पे आपसे मैं यही कहूँगा कि शेयर को अपने नियर बाय सपोर्ट के आसपास आने दीजिए, तब शेयर में इन्वेस्ट कीजिए। तो फ्रेंड फाइनली मैं आपसे यही कहूँगा कि आपको अगर शेयर में इन्वेस्ट करना है तो एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर कंसर्न कर ले।